विल्कम टू मैं वीडियो ए थले पाई का एपिसोड नमर एट एक्क्लिनेशन होगा एपिसोड इस्टार करूँ इससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेना साथ मैं मुझे ए भी जरूर बताओ कि आपको एपिसोड की शुरूरात में दिखा जाता है पशिका की मौम पशिका से मिलने के लिए हस्पीटल पे चली जाती है और यहाँ पर उनको यह नहीं पता था कि टीवी उनको पॉलो करते होए आ गया था और उसके बाद जो पशिका नहीं मौम और उसके बाद हमें दिखा जाता है जो पशिका की मौम थी वह बता देते हैं कि टी मुझे फॉलो करते हैं आ गया था मैंने उसे बग्डा दिया एस उनने की बाद पशिका को और बी जादा बुरा लगता है अमें दिखा जाता है अब यह लोग पर पशिका का बहार आती है तो वहाँ पर जो थी था और बुछती है कि तुम्हें पर क्या करें मौम ने अले तो तुम्हें बगाया है अगर देखेंगे तुम्हें यहां पर तो बहुत बड़ा सींक्रेट होगा तभी की बोड़ता है कि प्लीज मुझे एक बार पशिका से मिले दुजे यह मेरा आकरी बार होगा मैं पशिका से मिले बेगा नहीं जा सकता है सुनने की बात जो प्वीन थी और अलाव करती है पशिका को तिखा जाता है और भी बहुत जदा डिप्रेस मोड में थी कोई आता है अंदर यह था तोटी लेकिन उसे लगा उसके बहने इसलिए पशिक तुमें थोड़ी पता था कि मुझे कोई बोजिशन दे रहा है और इसमें कोई भी गल्टी नहीं किसी और की गल्ती है इसा हो भी बोल्रही थी और उसके बात ती बोलता है कि तुम मैं नहीं चाहती तुम वापक से ले जाओ अंझा और में तुम्हें ले जाने आया था यह किसे पिछे हर सकती हूं तभी ती उसे सब्जाते में बोलता है कि पसी का थ्रास में अगर मेरे पापा जिन्दा होते तो ओगी हो इसी सोते जो मैं सोचाओ तुम्हारी सब्सक्री में है कि तुम्हारी सब्सक्री में है कि तुम्हारी सब्सक्री में है कि तुम्हारी सब्सक्र कि आदम आप्सपाइते हैं रिम आंसु आ रही थांवान घंच मुझे कोंगाएव सब्सक्राइब कि आप आंसु आपनले हैं पाल आइलांड वालिन उसे से एखाय और तो बहुत खु़छ रहोगी अपने वाले बजिए आफने ऐसा हो बोलता है पसी का भुए जा रहे था है कि की नहीं पाला की हमारा और शाथ होनाँ होगा इसके वाद कभी नहीं हो पाईगा भानेंगे और ऊसके बाद वो गौःबाई नहीं पाता है और इनका किसमत है का फुरागता यहां पर भी उसके जान के पढ़े हुए हो औरो डाटने लगती है औरो से बोलते हैं कि प्रीज यहां से दफ़ा हो जाओ मैं नहीं चाहती कि मेरी बेती के लाइं इसे ज्यादा मुश्किल में आ जाये तुमें और तुमारी फ्राम दीवालो के बज़े से इसा हो बोल देती है ती आंटी को सॉरी बोल के वहां से निक्टल जाता है लेकिन प्राट उसके पीछे पीछे चला जाता है और उसके बाद उसे कुछ पताता है जो इसा था कि प्राटन तो अप्त की बोला हुआ था यह दोनों हस्बिन वाइफ है लेकिन इसा था नहीं और अब हमें रिबिलेशन पता चलता है कि असल में जो पैड था पैड और पशी का दुशे को पसंद करते थे एक पाइम पे लेकिन बाद में पता चलता है तो उसका खुद का भाई है भाई मतलब जो पापा थे उनका कुछ एक्समेशल अफ्रेजर शा था जिन में से एक प्राट पेडा हो गया तो अलग-अलग मॉम से एक बचे पेडा हो गया लेकिन बाप पापा एकी थे तो इसलिए इन्टोन का सरनेम एकी था इ प्राट के मौन तक पहुची नए थी और हमें अब दिखा जाता है ती पश्रीका को बहुत जगा मिस्कर जाता था और वही पैट के बाते याद कर रहा था और उसने बोला था कि यह सई बगते तुम्हें बताने का ती बोलता है लेकर तुमने बहुत बेर कर दिया बताने म जिव आती है जिव आने के बाद ओर तीको जो उसने पता लगया था उससा प्रता देती है कि सुड़ा पसिका को पोई जिम्मे में इंवाल थे अगली जिन में दिखाया जाता है जो पसिका थी ओ काफी ज़्यादा अकेला मैसुस कर रही थी पर इन उसके पास आती है और उ जो मुझे कितने गलत तरीके से टीट करता था लेकिन फीड़ी में आपने अपको रोक नहीं पाई उससे प्यार करना के लिए मुझे तो उससे नफरत करना चाहिए था ना और मैं उससे प्यार कर बेटी ऐसा बोल कर रही थी और भोल रही थी कि इवन उसकी मॉम भी मुशे कि अपर और मैं उससे नफरत कर रही हो ना फरत और रही थी बात संद्राबर कर रही थी तो यह जो कि आपने एंप पर भी बश्रीका बहुत मिस कर रहा था और जाता है चीव के पास और चीव को तिखा जाता है जो आईस्पीम का रही होती है और उसे aice cream उफर करती है और tea ले लेटा है aice cream उसके बाद दोने तो यह भूतार आज पिलटर साइट पीछ चाह्त है बेटे हॉय थे और tea बोलता है कि bet मुझे मेल था और उसने मुझे एक बात बताई ज्यू , ज् equally क्या बात तभी वो दोने को काज़.. वो दोनों कोई हास्पेनों एपनेबल की सिपलेंग साहिए जोने की बाद जिव का तो एकस्पेसी ने प्रदल था था उबलता की की रिली सची में और टीस लबत जाता है वो समयल करता है और उसके बाद जिव बहुत ज्यादा खुश्ती है उसे बोलती की तब तो तुमारे चाहिए पची के साथ एक ने का तब जीव बोलता है कि मैं उसकी सथी के लिए उसे जिक्स में कभी भी बिदाना नहीं सकता उसका इसा बोलता है जी वाकते है रूमे जाती है और जो प्यार को मैस्ज करते है कि अगर तीस सेगें करने क्या आद तुमने जानने लूंगी बह कि तुमने बजे पता है कि तुमने ठोनों कि थो पता चल गया तुछ कि अब तुम नारग नहीं होंना कि मैं पशीखा को अच्छानक से वापस आ गया तभी जू बोलते कि हाँ यह नारज नहीं हूँ और उसके बाद हो उसे बोलते कि मैं तुम्हेरा डेली करके परिशान करने वाली हूँ जो बोलके उसे बहुत अच्छे से बात कर रही थी हमें दिखा जाता है अगले वाले शीन में पसीका अवाबस कर आ गई और अप मादम का तमासा और नोटंगी दोनों चाल रहा था पसीका के जो भी चीजे थी आईलांड में सब जो हटा रही थी और पसीका के पोजिशन थे खुद को रखने के तैयारी कर रही थी और हमें दि पसीका की चीजे आईलांड से बाहर कर दिया जा रहा था लेकिन अपने मौन को अभूज भी नहीं कर पाता है हमें रिखा जाता है कि अप इस चीजे के बहुत नज्दीक था कि पैसे चुराने का काम करने वाले कौन थे लेकिन उससे बहले उसका किनापिंग हो गया था खर कि इसके पता नहीं था कि अभी ती कहा पर रहें चीजे लिए उससे पतार नहीं पाते ही ती को दिखाए जबतां पताने बहा थिए कोई बंदा उसी अर्यून पानता नहीं भी उसके चीज़िया ऊथिए पे यसे तो बच जाता है और पसीग नोड़ चाना ज़ा है और हमें दिखा जाता है आयलांब पे जो ती था ओतो गाय था और सब लोग काफी परिशान थे और हमें दिखा जाता है पस्टिका जीर से मिलके सब कुछ पता देती है और बोलते हैं अब हमें किसी भी कीमत पे ती को ढूलना पड़ेगा ओ बोलती है ठीक है और उसके बाद दिखा जाता है जो एकर चेन उसके पीचे पड़ा हुआ था उसकी जान रहने के लिए और टी के उबर वहां भी होई जाता है उससे बेले पजी का पहुचती है और उसके बाद दोनों मिलके उसे पाइकन की ट्राइ करते है और बंदा पसिका को सुट करने वाला था पसिका अपने साथ लेके आया हुआ था बंब्लास्ट करने के लिए और करे किया जा रहा था जो आपके जिससे सुक ने आगया था उसकी जान पर अलमस्ट जाते जाते बच हुए थी जो पसिकाची ओटी को लेके वापस आती है और टी की सीचेशन बेके जी तो सौक हो गई थी औ की वज़े से और इस बात की वज़े से वहाँ पर टी थोड़ा दूर से उसे देख रहा था और उसे मैसेज में लिख रहा था कि तुम वापस आ गई वेलकम बैक होम और पसिका बोलते कि यहां तो मुझे आना ही था और दोने एक जिसे कोई साड़ी साड़ी में बाती कर र लेकिन अब अंकल के विलके साब से तरह सा कुछ होना कभी भी नहीं था क्योंकि दो साल तक कोई भी पसिका को अपने पोजिशन से हटा नहीं सकता था इसलिए पसिका अपने जाते है ओपिस में नाली नहीं पर बहुँ जाती है और उसे भागने के लिए बहु नहीं थी उस साल तक पशिका को कोई भी इस कम्पनी से आउट नहीं कर सकता है और अगर कुछी ने काने की ट्राय किया तो वह बंदा यहां से आउट होगा सारी प्रॉपर्टी से और यह सबसुनने के बाद नहीं के वहां से जाना पड़ता है और उसके बाद ओ ठीके पास आगे बेलो रामाय स्टार्ट करती है कि वह यसा कैसे हो सकता है बला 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 और ओ किसी मी किमत पे पशिका को यहां से हट वाले के लिए बोल रहे होती है ती पहरे तो मॉम को समझाने के ट्राय करता है लेकिन मॉम तो मॉम है अपनी जोडियल वाली हरकत तो इससे बाच आने रहती ती को बहुत कुछ साथ आए और बोलता है कि मुझे नहीं रखता पशिका यहां कि उसके बहुत किया हुआ हो अलब कोई इतने अच्छे से नहीं जान सकता नहीं मैनेज़ कर सकता है तो प्लीज आप मेरे लिए प्रॉब्लम के मत किज अना कि अता है और बोलता कि कैसी हो इस बाच कोई बहुत कुछ हो इसे बहुत कुछ होते बहुत कि गल्ती कि मुझे नहीं लगाती से अब फैस नहीं पड़ता है अगर तुम जानन सके मुझे गल्ने लगाती तो पुर मजे यहें वैक आए तो आप में ऑच्छी होता है मुझे अच्छा लगा मुझे सारा सच पता चल गया है तू मात अची का सिबलिंग हो तो एसे निकवा दो बोलता है कि चलो कोई बात नहीं अगलिस मेरा तो दाल गला ना ऐसा हो बोल रहा था अगलिस में दिगा जाता है जो पस्काती पस्कात प्स्कात बोलता है कि अगर किसी को भी पता चलेगा हम दोनों सिबलिंग से तो साहिड लोग मुझे इतनी ख्लोज ना होए और हम जो निशन पर आया है यहांपर इसके वारे हम ज्यादा जान नहीं पाए अभी लोग तो मु हम जो इंपनों ज्यादा करोज इसा उ बोलता है ऑपसी का कि आया उनगाता है जह आते बागती है और जैए बहु पहे तो सभी शुल्म से उ नहीं जा रहा हो और जैए कagain नहीं बात पस बऻूेदों से बोलतेगे कि लिए इन नहीं तो नहीं जा रही हो और जीरा जेह के ब तो बोलती है तो अगली वाली स्मय पाट जीव को बेचल रहा होता है उसे बोला था कि अब तो तुम्हें साथ पता चल गया तो क्या तुम मेरी गर्फिंट बनोगी यह सुनने के बाद तो जीव तो बहुत नरुज पील करती है वो बोलते कि कैसा बनता इतने डारिक लिए कौन पुछता है तभी जो पैर था वो बोलता कि मुझे इंडारिक बात करना नहीं आता और उसे बोला था कि क्या सची में तो मेरे गर्फिंट बनोगी वो उसे कुछ बोले बगर वहां से नर्वस फिल करते हैं भाग जाती है और बैट की बन में एक उमी फिरोसनी चाग रही थी जीव के लिकर क्योंगी उसे बहुत ज़्यदा पसंद करने लगा था अगले चिन में दिखा जाता है ची पशीका के वापस आने से काफ़ी कुछ था और धीरे दिरिखते हैं कि वह पसका हे इसाथ सारी चिजे नर्मल कर भी रहा था लेकिन हमें पर दिखा जाता है तो जुख जी की मौम थी उ पकाफी जाहता रो रहे होती है और उ पशीका और जीओ को सारा सत soc बता धसे प्लान के यसा अपसे का प्सी का से बत्याब वक्सक बात करें लगता यह बून राट लिहां यह तो ऑउसे बूछे टेक्स करता है वह इस बोलती है कि तुम तुमसे प्यार करते थे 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 down और यह सुनी करत पशिका को काफी जादा बूरा लगता है और पशिका बोलती कि ठीक है अगर तुम्हें लें सब खेले तो कोई बात नहीं लेकिन एक बात ज़रूर ज़रूर रखना है कि आज के बात में भी तुम्हारी कोई भी बात पर पर परशाह नहीं कर पाऊंगी और पर शिका भी अपने मन को समाल लेते हैं क्योंकि इस आइलेंड पर बहुत कुछ जहल चुकी थी तो इसके लिए इतनी बड़ी नहीं थी वह बस बिशाइद करते हैं कि उस्टी से दूर रहना है और आमें दिखा जाता है आखरी पार्ट में अभी कंपनी से कुछ पैसे गा में लग जाते हैं यहीं पर एपिसोड नमर एट खतम हो गया इसका जो नेक्स बार था मैं बहुत जल्द दिलाओंगी उसके लिए आपको करना बस यह होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करो या पिसी ज़्यादा मेरे वीजियो को फॉयल आओ ताकि मैं आप लोगो झाल आप रह चॉया, जग्स, ज़्यादाओ, प्रीजादा।